हेलो दोस्तों, welcome back to Paper Tyari YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे depository system in India के बारे में। हम देखेंगे Depository System होता क्या है, फिर एक स्टोरी से समझेंगे कि Depository System काम कैसे करता है, फिर Demat Account के बारे में बात करेंगे, Dematerialisation और Rematerialization का डिफरेंस समझेंगे, Depository System के फंक्शंस देखेंगे, फिर एक एक करके Depository System के Constituents के बारे में बात करेंगे, Depository Act 1996 को समझेंगे और इंडिया में कौन से कौन से Depository हैं ये भी देखेंगे, और लास्टली रजिस्टर्ड ओनर और Beneficial Owner के बीच का डिफरेंस देखेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों सिंपल लफ्जों में कहें तो Depository System सिक्योरिटीज से रिलेटेड होता है। सिक्योरिटीज मतलब कंपनी के stocks, bonds, debentures, mutual funds etcetera. India में Depository System शुरू होने से पहले companies physical share certificates issue करती थी पेपर की फॉर्म में। Indian share market में ओपन क्राई सिस्टम चलता था, जहां शेयर्स को खरीदने और बेचने के लिए इन्वेस्टर को खुद या फिर उसके ब्रोकर को मौजूद रहना होता था। ये जो physical फॉर्म में physical share certificate होते थे, ये रिप्रेजेंट करते थे इन्वेस्टर की ओनरशिप किसी कंपनी में। इस सिस्टम को Scripless Trading System भी कहा जाता था। ग्लोबलाइजेशन के आने से और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के रेवोल्यूशन के कारण 1996 में इंडिया में Depository System को इंट्रोड्यूस किया गया। वैसे ये कोई नया सिस्टम नहीं था। Depository System सबसे पहले जर्मनी में 1947 में शुरू किया गया था। सो ऑलमोस्ट 50 इयर्स के बाद इंडिया में Depository System को लाया गया। दोस्तों Depository System में इन्वेस्टर की सिक्योरिटीज को Depository के पास electronic फॉर्म में रखा जाता है। क्योंकि यह टेक्नोलॉजी सिक्योरिटीज की physical मूवमेंट को खत्म कर देती है, इसलिए इसे Scripless Trading System भी कहा जाता है। यह सिस्टम फाइनेंशियल मार्केट को सिस्टमैटिक और डिसिप्लिन बनाता है। तो चलिए दोस्तों इस पूरे Depository System को एक कहानी से समझ लेते हैं। मान लीजिए दो दोस्त हैं, अर्जुन कपूर और रणबीर सिंह। इन दोनों दोस्तों ने डिसाइड किया कि वो रिलायंस इंडस्ट्रीज में इन्वेस्ट करेंगे, मतलब रिलायंस इंडस्ट्रीज के शेयर्स को स्टॉक मार्केट से परचेस करेंगे। तो ऑब्वियसली ये लोग अपना रुख स्टॉक मार्केट या फिर स्टॉक एक्सचेंज की तरफ करेंगे। तो इन्हें पता लगता है कि अब स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए कहीं जाने की जरूरत नहीं होती, अब तो सब कुछ डिजिटल है और Stocks ऑनलाइन बाय सेल होते हैं और Depository System के तहत कंपनीज के शेयर अब Demat Account में स्टोर होते हैं। दोस्तों Demat Account आपके नॉर्मल बैंक अकाउंट जैसा ही होता है, बस फर्क इतना होता है कि बैंक अकाउंट आपके पैसे होल्ड करता है और दूसरी तरफ Demat Account आपकी सिक्योरिटीज जैसे कि stocks, bonds, debentures, mutual funds etcetera को होल्ड करता है। तो चलिए वापस आते हैं अपनी स्टोरी पे। तो ये दोनों रणबीर और अर्जुन थोड़ा रिसर्च करते हैं और रिसर्च करने पर इनको पता लगता है Demat Account तो एक Depository के पास खुलता है और इंडिया में सिर्फ दो Depository हैं, सीडीएसएल या फिर एनएसडीएल।
पर ये लोग डायरेक्टली सीडीएसएल या फिर एनएसडीएल के पास जाकर Demat account नहीं खोल सकते। इसके लिए इनको किसी Depository Participant यानी कि डीपी के पास जाना होगा। तो थोड़ा ऑनलाइन सर्च करने के बाद इन दोनों दोस्तों को पता लगता है कि आजकल Demat account तो घर बैठे मोबाइल पर Groww ऐप की मदद से खोला जा सकता है। तो ये दोनों डिसाइड करते हैं कि वो अपना Demat account Groww ऐप के थ्रू ही खोलेंगे। तो दोनों अपने मोबाइल पे Groww ऐप को डाउनलोड करते हैं। इस ऐप पे ये लोग इजीली अपना बेसिक डिटेल्स भरते हैं और केवाईसी अपलोड करते हैं और इनका Demat account खुल जाता है। Groww इनका Demat account सीडीएसएल के पास खोलता है। दोस्तों, Groww India का एक लीडिंग फाइनेंशियल सर्विस प्लेटफॉर्म है जिसे तीन करोड़ से भी ज़्यादा इंडियन ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं। इसकी मदद से आप Stocks, Mutual Funds और आईपीओ में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात है, Groww पर डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट बिल्कुल फ्री में खुलता है। और अगर आप कोई भी म्यूचुअल फंड या फिर सिप में इन्वेस्ट करते हैं तो इस पे Groww वाले आपसे कोई भी कमीशन चार्ज नहीं करते। तो दोस्तों, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Groww का लिंक डाल दूंगा, आप एक बार इस ऐप को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब Demat account तो खुल गया, पर Demat account में तो सिर्फ स्टॉक स्टोर होते हैं। एक्चुअल में स्टॉक खरीदने बेचने के लिए इन्हें तो ट्रेडिंग अकाउंट खोलना होगा। तो लकली Groww एक स्टॉक ब्रोकर भी है, सो इस पे इनका ट्रेडिंग अकाउंट भी Demat account के साथ ही खुल जाता है। और ट्रेडिंग अकाउंट खोलते वक्त वो अपना सेविंग अकाउंट भी ऐप पे लिंक कर लेते हैं, क्योंकि एक्चुअल में स्टॉक खरीदने के लिए तो पैसे की ज़रूरत होती है। तो अब ये दोनों बहुत इजीली अपने बैंक अकाउंट से अपने ट्रेडिंग अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं और रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के 20-20 शेयर बाय करने का ऑर्डर लगा देते हैं। और एक दो दिन बाद इनके Demat account में Groww वाले रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के 20-20 शेयर क्रेडिट कर देते हैं। तो ये था पूरा प्रोसेस Demat account खोलने से शेयर परचेस करने तक का। तो ये सारा काम इतना इजीली हुआ Depository System की मदद से। अब Depository System को स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। Depository System में Stocks, bonds, debentures, Mutual Funds को हम सिक्योरिटीज बोलते हैं और investors को Beneficial Owner बोला जाता है। हमने देखा था कि रणबीर और अर्जुन ने Demat account खोला Groww ऐप के थ्रू, जो कि सीडीएसएल के पास जाकर खुला था। सो Depository System में हम Groww को बोलेंगे Depository Participant या फिर डीपी। डीपी एक एजेंट होता है Depository का, जो Depository के बिहाफ पे investors यानी कि Beneficial Owner का Demat account खोलता है। डीपी investors की सिक्योरिटीज का ओनरशिप रिकॉर्ड मेंटेन करता है बुक एंट्री फॉर्म में। एक्चुअल में investors की सिक्योरिटीज को Demat account में स्टोर होती हैं, जो कि Depository यानी कि सीडीएसएल या एनएसडीएल के पास होता है, और Depository ही सिक्योरिटीज का रजिस्टर ओनर होता है। तो ये तो काफी कॉम्प्लेक्स सिस्टम हो गया। तो चलो थोड़ा सा और इजीली इसको समझते हैं। सो जब रणबीर और अर्जुन ने रिलायंस इंडस्ट्रीज के 20-20 शेयर खरीदे थे तो एक्चुअल में Depository System में रिलायंस के रिकॉर्ड में 40 शेयर सीडीएसएल के नाम पे रजिस्टर हो जाते हैं और सीडीएसएल के पास इसकी लीगल ओनरशिप आ जाती है। मतलब कि रिलायंस इंडस्ट्रीज के रिकॉर्ड में शेयर का रजिस्टर्ड ओनर जो है वो सीडीएसएल है। फिर सीडीएसएल अपने डीपी Groww को बोलता है कि भाई ये लो 40 शेयर और इनको इनके इन्वेस्टर के Demat account में क्रेडिट कर दो। सो Groww वाले रणबीर और अर्जुन के Demat account में 20-20 शेयर क्रेडिट कर देते हैं। ध्यान देने की बात यह है कि Demat account तो Depository यानी सीडीएसएल के पास खुलता है, बट इस Demat account में सिक्योरिटीज डेबिट और क्रेडिट करता है डीपी। इस कहानी में एक पार्टी मिसिंग है जिसे हम बोलते हैं रजिस्टर एंड ट्रांसफर एजेंट। हमने देखा रिलायंस इंडस्ट्री कंपनी के रिकॉर्ड्स में शेयर्स का ओनर सीडीएसएल यानी कि Depository है। तो मान लीजिए रिलायंस इंडस्ट्रीज पाँच रुपए पर शेयर के हिसाब से डिविडेंड डिक्लेयर करता है, मतलब रणबीर और अर्जुन जो 20-20 शेयर के मालिक हैं उनको अपने अकाउंट में सौ सौ रुपए डिविडेंड मिलना चाहिए रिलायंस इंडस्ट्रीज की तरफ से। बट यहाँ तो रिलायंस इंडस्ट्रीज के रिकॉर्ड में सीडीएसएल इन शेयर्स का ओनर है, तो कैसे मिलेगा डिविडेंड एक्चुअल Beneficial Owners को? तो यहाँ रोल आता है रजिस्टर एंड ट्रांसफर एजेंट यानी कि RTA का। तो RTA एक लेयर होती है Depository और सिक्योरिटी Issuer के बीच में, मतलब सीडीएसएल और रिलायंस इंडस्ट्रीज के बीच में RTA है। ये RTA Issuer यानी कि कंपनी के बिहाफ में इन्वेस्टर की इंफॉर्मेशन मेंटेन करता है। सो जब भी कंपनी को कोई भी बेनिफिट देना होता है, जैसे कि डिविडेंड देना, बोनस या फिर राइट इशू देना इन्वेस्टर्स को, इन्वेस्टर्स के शेयर को Dematerialisation या Rematerialization करना, ऐसे सारे काम RTA करता है कंपनी के बिहाफ पे। सो हमारे केस में रिलायंस इंडस्ट्रीज का जो भी RTA होगा वो रणबीर और अर्जुन के अकाउंट में डिविडेंड क्रेडिट कर देगा। सो आई होप दोस्तों आपको मोटा मोटा Depository System समझ आ गया होगा। तो चलिए एक फॉर्मल डेफिनेशन देख लेते हैं Depository System की। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें, क्योंकि आपका एक लाइक हमारी टीम को बहुत मोटिवेट करता है और न्यू वीडियोस बनाने के लिए। Depository System एक ऐसा सिस्टम है जिसमें इन्वेस्टर की सिक्योरिटीज को Depository के पास electronic फॉर्म में रखा जाता है, यानी कि स्टोर किया जाता है। ये स्क्रिप्ट बेस्ड सिस्टम में इन्वॉल्व भारी भरकम पेपर वर्क को खत्म करता है। इस सिस्टम में सिक्योरिटीज का ट्रांसफर Depository की लेजर में बुक एंट्री के माध्यम से होता है। Depository एक रजिस्टर्ड Depository Participant के माध्यम से इन्वेस्टर की रिक्वेस्ट पर इन्वेस्टर की सिक्योरिटीज को होल्ड करता है। Depository सिक्योरिटीज जैसे कि shares, bond, debentures, mutual fund, government securities को होल्ड करता है डीमटेरियलाइज्ड फॉर्म में। अब बात करते हैं Demat Account की। दोस्तों Demat Account Depository System का सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। Demat Account एक बैंक अकाउंट की तरह होता है जो इन्वेस्टर की सिक्योरिटीज को होल्ड करता है और दर्शाता है। ये इन्वेस्टर की सिक्योरिटीज को डिजिटल फॉर्म में रखता है। ये इन्वेस्टर की सिक्योरिटीज को डिजिटल फॉर्म में रखता है। इन्वेस्टर Depository के साथ Depository Participant के माध्यम से Demat Account खोलता है। एक व्यक्ति कितने भी Demat Account खोल सकता है और सेबी ने सभी के सभी पब्लिक लिमिटेड कंपनीज के लिए अपनी सिक्योरिटीज को केवल डीमैट मोड में ही रखने के लिए मैंडेटरी कर रखा है। तो सिंपल लफ्जों में हम कहें तो Demat Account आपके stocks, mutual fund, bond, certificate of deposits को डिजिटल फॉर्म में स्टोर करने वाला एक अकाउंट है और ये अकाउंट Depository के पास खुला होता है Depository Participant के थ्रू। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अब Dematerialisation और Rematerialization देख लेते हैं क्या होता है। देखिए दोस्तों 1990s में इंडिया में securities physical paper certificate form में इशू होती थी। मतलब अगर आप किसी कंपनी का शेयर खरीदते थे तो वो आपको पेपर फॉर्म में मिलता था। बट Depository System के आने के बाद इन्वेस्टर की सिक्योरिटीज Demat Account में डिजिटल फॉर्म में स्टोर होने लगी। सो Dematerialisation वो प्रोसेस है जिसके द्वारा किसी भी इन्वेस्टर की सिक्योरिटीज के physical certificates को electronic फॉर्म में सेम नंबर ऑफ सिक्योरिटीज में कन्वर्ट किया जाता है। मतलब Dematerialisation से आपके paper certificates, paper bonds, paper stocks को डिजिटल फॉर्म में Demat Account में कन्वर्ट किया जाता है। और Rematerialization बिल्कुल ही उल्टा प्रोसेस है Dematerialisation का। Rematerialization से electronic फॉर्म में रखी गई सिक्योरिटीज को वापस physical फॉर्म में कन्वर्ट करने का प्रोसेस होता है। मतलब कि अगर आपके Demat Account में कुछ शेयर्स पड़े हैं और आप चाहते हैं कि आप उनको पेपर फॉर्म में कन्वर्ट करें तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं Rematerialization. और ये Dematerialisation और Rematerialization का सारा काम करता है कंपनी का Registrar and Transfer Agent, मतलब के RTA। तो दोस्तों ये देखा हमने Dematerialisation और Rematerialization में डिफरेंस। अब हम बात करेंगे Functions of Depository System की। Depository System सिक्योरिटी इशू करने वाली कंपनीज और इन्वेस्टर के बीच में एक कड़ी यानी कि एक लिंक का काम करता है। Depository System एक इन्वेस्टर से दूसरे इन्वेस्टर को सिक्योरिटीज क्विकली ट्रांसफर करने में मदद करता है। Depository system forgery, fake certificates, bad deliveries, theft, damage of securities की संभावनाओं को बिल्कुल ही खत्म कर देता है। तो दोस्तों ये थे मोटे-मोटे Functions Depository System के। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं Depository System के Constituents की। Depository System में बेसिकली 5 पार्टीज इन्वॉल्व होती हैं और ये 5 कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं। Depository, सेकंड है Depository Participant, थर्ड है Beneficial Owner, फोर्थ है Issuer और फिफ्थ है Registrar and Transfer Agent, जिसे हम RTA भी बोलते हैं। अब दोस्तों एक एक करके इन सब के बारे में थोड़ी-थोड़ी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं Depository की। दोस्तों Depository एक ऐसी संस्था है, एक ऐसी इंस्टीट्यूशन है जो सिक्योरिटीज की ओनरशिप का इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड मेंटेन करता है। ये एक ऐसी कंपनी है जिसे इंडियन कंपनीज एक्ट 1956 या 2013 के तहत फॉर्म किया और रजिस्टर किया गया है और Depository Act 1996 के तहत रजिस्ट्रेशन के बाद सेबी द्वारा सर्टिफिकेट और रजिस्ट्रेशन दिया गया है। Depository को आप सिक्योरिटीज का बैंक कह सकते हैं, जहां पर डीमटेरियलाइज्ड physical सिक्योरिटीज ट्रेड की जाती हैं और उन्हें अपनी कस्टडी में रखा जाता है। इस तरह Depository अपने कस्टमर की सिक्योरिटीज का कस्टोडियन होता है। ये अपने इन्वेस्टर के साथ अपने एजेंट के माध्यम से इंटरेक्ट करता है। इन एजेंट को हम Depository Participant कहते हैं। Depository System में सिक्योरिटीज का लीगल ओनरशिप Depository के पास होता है, लेकिन Beneficial Ownership Investor की ही होती है। कंपनीज के ओनरशिप रजिस्टर में Depository का नाम रजिस्टर होता है। इस प्रकार कई ओनर्स के नाम की बजाय कंपनी के रजिस्टर में Depository का नाम दिखाई देता है। तो दोस्तों ये हमने पढ़ लिया Depository के बारे में। अब आगे बात करते हैं Depository System के दूसरे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट जो कि है Depository Participant। Depository Participant को हम डीपी भी बोलते हैं। देखिए एक Depository Participant Depository का एजेंट होता है।
जिसके माध्यम से Depository इन्वेस्टर के साथ इंटरेक्ट करता है और इन्वेस्टर को Depository सर्विसेज प्रदान करता है। डीपी इन्वेस्टर और Depository के बीच मीडिएटर होता है। Depository और डीपी के बीच प्रिंसिपल और एजेंट का रिलेशनशिप होता है। Depository सिक्योरिटीज को होल्ड करता है और Depository के रिकॉर्ड में डीपी ओनर होता है इन सिक्योरिटीज का। डीपी जो कि Depository का एजेंट होता है वो बुक एंट्री फॉर्म में हर एक इन्वेस्टर की सिक्योरिटीज के ओनरशिप का रिकॉर्ड मेंटेन करता है। सो, अब बात करते हैं कौन कौन एज ए डीपी रजिस्टर और ऑपरेट कर सकता है। दोस्तों फॉलोइंग एंटिटीज सेबी के साथ खुद को Depository Participant के रूप में रजिस्टर कर सकती हैं। आप दो मिनट वीडियो को पॉज करके इनको नोट कर लीजिएगा, क्योंकि नहीं तो ऐसे फालतू में वीडियो लंबी हो जाएगी। दोस्तों Depository के पास Demat Account सिर्फ Depository Participant के थ्रू ही खोला जा सकता है, इसे डायरेक्टली Depository के साथ नहीं खोला जा सकता। तो दोस्तों ये हमने पढ़ लिया Depository Participant के बारे में। अब बात करते हैं Beneficial Owner की, यानी कि इन्वेस्टर की, जिसके लिए ये सारा Depository System डिजाइन किया गया है। दोस्तों जिस इन्वेस्टर की सिक्योरिटीज को एक Depository के साथ Depository Participant द्वारा खोले गए Demat Account में रखा जाता है उसे हम Beneficial Owner बोलते हैं। सो Beneficial Owner कौन हो गया? सो Beneficial Owner investor को बोला जाता है। सिक्योरिटीज को होल्ड करने से जो भी बेनिफिट्स जनरेट होते हैं, जैसे कि dividends, bonus shares, right issue, ये सारे बेनिफिट्स Beneficial Owner को दिए जाते हैं। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं Issuer की। Issuer का मतलब होता है कि ऐसी एंटिटी जैसे कि कॉर्पोरेट या फिर स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन जो कि सिक्योरिटीज को इशू करती हैं और जिन सिक्योरिटीज को Depository के पास electronic फॉर्म में रखा जाता है, मतलब कि Issuer हो गया कंपनीज। नेक्स्ट और लास्ट कंपोनेंट आता है वो है RTA। RTA मतलब कि Registrar and Transfer Agent. एक RTA Issuer का एजेंट होता है। RTA Issuer और Depository के बीच Dematerialisation, Rematerialization, आईपीओ और कॉर्पोरेट एक्शंस जैसी सर्विसेज प्रदान करने के लिए एक इंटरमीडिएरी के रूप में काम करता है। तो दोस्तों यहां बात खत्म होती है हमारी Constituents of Depository System की। अब आगे बात करते हैं Depository Act 1996 की। दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने Depository सर्विसेज शुरू करने के लिए Depository Act 1996 को पास किया था। इस अधिनियम के अनुसार Depository का मतलब है एक ऐसी कंपनी जो कि कंपनीज एक्ट 1956 के तहत फॉर्म और रजिस्टर की गई हो और जिसे सेबी एक्ट 1992 के सेक्शन 12(1A के तहत सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन प्रदान किया गया हो। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इंडिया में कौन से कौन से डिपॉजिटरीज हैं और Depository सेटअप करने के लिए क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। दोस्तों सेबी द्वारा Depository के रूप में काम करने के लिए निर्धारित मिनिमम नेटवर्थ है 100 करोड़ रुपए। इंडिया में दो सेबी रजिस्टर्ड Depository हैं। फर्स्ट है नेशनल सिक्योरिटी Depository लिमिटेड यानी कि एनएसडीएल और सेकंड है central depository services India limited यानी कि सीडीएसएल। दोस्तों एनएसडीएल 1996 में इंडिया में रजिस्टर होने वाला फर्स्ट Depository था। एनएसडीएल को industrial development bank of India, unit trust of India और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज द्वारा प्रमोट किया गया है।
सीडीएसएल इंडिया में दूसरी Depository है जिसे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज द्वारा 1999 में State Bank of India, HDFC bank जैसे प्रमुख बैंकों ने मिलकर प्रमोट और सेटअप किया था। तो दोस्तों ये बात हो गई एनएसडीएल और सीडीएसएल की। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं डिफरेंस बिटवीन रजिस्टर्ड ओनर और Beneficial Owner. दोस्तों जब physical पेपर फॉर्म शेयर्स को electronic फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है तो कंपनी की बुक्स में शेयर का रजिस्टर्ड ओनर बन जाता है Depository और एक्चुअल इन्वेस्टर का नाम कंपनी की बुक्स में से हटा दिया जाता है। हालांकि एक्चुअल इन्वेस्टर शेयर्स का Beneficial Owner होता है और Depository शेयर्स का लीगल ओनर होता है। डीमटेरियलाइज शेयर्स के सभी बेनिफिट्स एक्चुअल इन्वेस्टर को दिए जाते हैं क्योंकि Depository इन इन्वेस्टर की ओर से शेयर को फिडुशरी कैपेसिटी में अपने पास रखता है। तो हम सिंपल लैंग्वेज में ये कह सकते हैं कि Depository System में सिक्योरिटीज का लीगल ओनर Depository होता है बट Beneficial Owner investor होता है। तो दोस्तों यहाँ खत्म होता है हमारा Depository System का टॉपिक। हमें उम्मीद है कि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी नया सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें सो that आप हमारी कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।